दोस्तों, आज हुए स्मैकडाउन में एक धमाकेदार मोमेंट देखने मिला जब अमेरिकन नाइटमेयर Cody Rhodes के सामने ट्राइबल चीफ Roman Reigns दोबारा दिखाई दिए। दरअसल होता यूँ है कि आज स्मैकडाउन के सीजन प्रीमियर एपिसोड में जे ऊसो और Cody Rhodes ने अपनी undisputed tag team championship Grayson Waller और ऑस्टिन थ्योरी के खिलाफ डिफेंड की थी। मैच के एंड में वन डी की मदद से मेन इवेंट नाइटमेयर ने जीत हासिल की और अपने टाइटल्स रिटेन किए। मैच खत्म होने के बाद जब जे ऊसो और Cody Rhodes वहां से जा रहे थे तो एंट्रेंस स्टेज पर आते ही ट्राइबल चीफ Roman Reigns का थीम सॉन्ग बजा। अचानक Solo Sikoa और जिमी ऊसो आकर जे ऊसो और Cody Rhodes के सामने खड़े हो गए। इतने में Roman Reigns भी वहां आ गए और Cody Rhodes की आंखों में आंखें डालकर घूरने लगे, जिससे पता चलता है कि कहीं ना कहीं WWE ने रेसलमेनिया 40 के लिए ट्राइबल चीफ और अमेरिकन नाइटमेयर के बीच अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप मैच प्लान कर रखा है। और ये भी पता चला कि आने वाले समय में या हम कहें कि crown jewel premium live event में हमें Solo Sikoa और जिमी ऊसो का मैच Cody Rhodes और जे ऊसो के खिलाफ देखने को मिल सकता है अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियनशिप के लिए। लेकिन क्या आप ये मैच देखना चाहते हैं? कमेंट करके जरूर बताइएगा। Believe in God and thanks for watching.